हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और मेरे क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज के क्लास में हम imtyaz ahmed की बिहार एक परिचय का ऑब्जेक्टिव प्रश्न को डिस्कस करेंगे। आज है थर्ड चैप्टर। थर्ड चैप्टर में दिया गया टॉपिक है स्वतंत्र उत्तर बिहार। तो चलिए शुरू करते हैं। स्वतंत्र उत्तर बिहार। पहला सवाल है, भारत का वह प्रथम राज्य जिसने भूमि सुधार कानून बनाया। भारत का वह प्रथम राज्य जिसने भूमि सुधार कानून बनाया, बिहार राज्य। बिहार लैंड रिफॉर्म एक्ट 1950 बनाया गया। दूसरा सवाल है, देश के किस राज्य में सबसे पहले जमींदारी उन्मूलन कानून बना? बिहार राज्य में। बिहार राज्य में सबसे पहले जमींदारी उन्मूलन कानून बना। भारत के संविधान में पहला संशोधन किस राज्य के कारण हुआ? बिहार राज्य के कारण। जमींदारी उन्मूलन कानून को जब जमींदारी ने चुनौती दी तो संविधान में पहला संशोधन 1951 में किया गया। स्वतंत्र भारत का पहला आंदोलन कहाँ हुआ? पटना में। 1955 में यह छात्र आंदोलन बिहार की राजधानी पटना में हुआ। बिहार के किस नदी बांध के लिए प्रथम बार श्रमदान का प्रयोग हुआ तथा भारत सेवक समाज का गठन किया गया? कोसी बांध के लिए। कोसी बांध का निर्माण 1954 में हुआ। बिहार में किस वर्ष सरकार विरोधी प्रदर्शन में पुलिस की गोली से 35 छात्रों की मृत्यु हो गई थी? वर्ष 1967 में। सरकारी तौर पर मृतक छात्रों की संख्या 9 बताई गई। यह घटना पटना के गांधी मैदान के समीप घटी थी। बिहार में 1967 में जिगर का टुकड़ा कहा गया। बिहार में 1967 में जिगर का टुकड़ा कहा गया छात्रों को। महामाया प्रसाद ने छात्रों को जिगर का टुकड़ा कहा था। पटना स्थित शहीद स्मारक का औपचारिक अनावरण कब हुआ? 1956 में। बिहार में नक्सलवाद की शुरुआत कब से हुई? 1967 से 1969। Option C right answer.
बिहार में नक्सलवाद का शुरुआत किस जिले से हुई थी? भोजपुर जिले से नक्सलवाद की शुरुआत हुई थी। देश में पहली बार राजनीतिक जांच आयोग का गठन किस राज्य में हुआ? बिहार राज्य में। महामाया सरकार ने 1 अक्टूबर 1967 को देश में प्रथम बार सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश टी एल वेंकटरमन अय्यर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया। इस आयोग ने छह राज्य इस आयोग ने राज्य के छह बड़े नेता के बी सहाय, महेश प्रसाद सिन्हा, राम लखन सिंह यादव, राघवेंद्र नारायण सिंह, सत्येंद्र नारायण सिंह एवं अंबिका शरण सिंह पर भ्रष्टाचार का आरोप पाया। बिहार में पहली गैर कांग्रेसी सरकार का गठन कब हुआ था? 1967 में। 1967 में बिहार में पहली गैर कांग्रेसी सरकार का गठन हुआ था। बिहार में पहली गैर कांग्रेसी सरकार के मुख्यमंत्री थे। बिहार में पहली गैर कांग्रेसी सरकार के मुख्यमंत्री थे महामाया प्रसाद। बिहार में किस सरकार ने सर्वप्रथम स्कूलों में अंग्रेजी की पढ़ाई की अनिवार्यता समाप्त कर दी थी? महामाया सरकार ने। 1967 में शिक्षा मंत्री कर्पूरी ठाकुर ने आदेश दिया कि मैट्रिक पास होने के लिए अंग्रेजी पास होना जरूरी नहीं है। महामाया सरकार के समय छात्रों को खुली छूट मिली तथा शिक्षा जगत में कई परिवर्तित हुए। संपूर्ण क्रांति देश के किस राज्य से संबंधित है? संपूर्ण क्रांति देश के किस राज्य से संबंधित है? बिहार राज्य से। संपूर्ण क्रांति को बिहार आंदोलन भी कहा गया है। संपूर्ण क्रांति को बिहार आंदोलन भी कहा गया है। बिहार में छात्र या जेपी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? बिहार में छात्र या जेपी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? वर्ष 1974 में। बिहार राज्य की सीमाओं का स्वतंत्रता उपरांत सर्वप्रथम गठन कब हुआ? 1956 में। बिहार में सर्वप्रथम साझा सरकार का गठन कब हुआ? 1967 में।
संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? जयप्रकाश नारायण ने। बिहार में संपूर्ण क्रांति की शुरुआत की थी छात्रों ने। यह मुख्यतः छात्र आंदोलन था। बिहार के किस आंदोलन को दूसरी जंग ए आज़ादी कहा गया था? संपूर्ण क्रांति को। संपूर्ण क्रांति को दूसरी जंग ए आज़ादी कहा गया था। संपूर्ण क्रांति के नेतृत्वकर्ता जयप्रकाश नारायण को दूसरी महात्मा कहा जाने लगा था। यह आज़ाद भारत का सबसे बड़ा जन आंदोलन था। संपूर्ण क्रांति की शुरुआत हुई पटना से। संपूर्ण क्रांति की शुरुआत हुई पटना से। बिहार में 1974 के छात्र आंदोलन का नाम संपूर्ण क्रांति किसने दिया था? जयप्रकाश नारायण ने। बिहार के जेपी आंदोलन या संपूर्ण क्रांति से संबंधित कौन सा कथन गलत है? जयप्रकाश नारायण ने इस आंदोलन का नेतृत्व अपने हाथ में इस शर्त पर लिया कि आंदोलन शांतिपूर्ण होगा। बिहार के वर्तमान नेता लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, रविशंकर प्रसाद, सुशील मोदी इस आंदोलन से संबंधित हैं। यह आंदोलन सन 1975 की इमरजेंसी लगाने के कारणों में एक था। इस आंदोलन को कांग्रेस का समर्थन प्राप्त था। ऑप्शन डी, इस आंदोलन को कांग्रेस का समर्थन प्राप्त था। ऑप्शन डी कथन गलत है। बिहार में संपूर्ण क्रांति का आह्वान कब किया गया था? 5 जून 1974 में। बिहार में सन 1977 में किस कमीशन के आधार पर पिछड़ों के आरक्षण का आंदोलन शुरू हुआ? मुंगेरी लाल कमीशन। जनता पार्टी की सरकार थी। कर्पूरी ठाकुर ने मुंगेरी लाल आयोग की रिपोर्ट को मान लिया था। उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य है। उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य है बिहार राज्य। बिहार में उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा कब दिया गया? 1980 में। यह कार्य तत्कालीन मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्र ने किया था।
बिहार की चर्चित गंगा जल की घटना किस जिले से संबंधित है? भागलपुर जिले से गंगा जल की घटना संबंधित है। भागलपुर के 33 कैदियों के आंखों में पुलिस ने गंगा जल यानी तेजाब डालकर अंधा बना दिया था। बिहार में बहुचर्चित गंगा जल की घटना घटी थी 1980 में। 1980 में गंगा जल की घटना घटी थी। महात्मा गांधी सेतु पुल का उद्घाटन हुआ था। महात्मा गांधी सेतु पुल का उद्घाटन हुआ था 1982 में। डॉक्टर मिश्र ने इसका उद्घाटन इंदिरा गांधी से करवाया था। बिहार में अक्टूबर 1989 में सांप्रदायिक दंगे हुए थे भागलपुर में। 24 अक्टूबर 1989 को रामशिला पूजन के दौरान सांप्रदायिक दंगे शुरू हो गए। बिहार में डीएमजी कृष्णैया हत्याकांड की घटना घटी दिसंबर 1994 में। बिहार के बोधगया में स्थित महाबोधि मंदिर विश्व विरासत घोषित किया गया 2002 में। 2002 में बिहार के बोधगया में स्थित महाबोधि मंदिर विश्व विरासत घोषित किया गया। बिहार के जहानाबाद में जेल लूट की घटना कब घटी थी? 13 नवंबर 2005। 13 नवंबर 2005 में बिहार के जहानाबाद में जेल लूट की घटना घटी थी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, थैंक यू.